वीडियो को लाइक करें, ऐसे ही दवाओं से जुड़े वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ondansetron tablet के बारे में। आज हम जानेंगे कि ये Tablet कौन सी कैटेगरी की दवा है, इसके कौन कौन से पॉपुलर ब्रांड नेम मार्केट में आते हैं, इस दवा का उपयोग कहां कहां किया जाता है, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट है, इस दवा को कितनी मात्रा में और कब लेना चाहिए और इस दवा को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। वीडियो को अंत तक देखें जिससे आपके सारे Concept क्लियर हो सके। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबाएं जिससे नई नई जानकारी आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए यहाँ से आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों, Ondansetron एक प्रकार की 5HT3 antagonist दवा है और ये एंटी इमेटिक की तरह कार्य करती है। दोस्तों, ये हमारे शरीर में एक्सेस मात्रा में उत्पन्न हो रहे serotonin के एक्शन को रोक देती है, जिससे कि मरीज को उल्टी आना बंद हो जाती है। दोस्तों, अगर हम Ondansetron tablet के प्रमुख ब्रांड नेम की बात करें तो वो है मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड का Vomikind, एल्केम लेबोरेटरीज लिमिटेड का ओंडेम, सन फार्मास्यूटिकल का Zofer, सिप्ला लिमिटेड का emeset, ब्लू क्रॉस लेबोरेटरीज का eterna और मैक्लोइड्स फार्मा का ondamec tablet. दोस्तों, ये दवा आपके एरिया वाइज व डॉक्टर वाइज अलग अलग ब्रांड नेम से मिलेगी। आप इसकी जेनेरिक फॉर्म भी काम में ले सकते हैं। दोस्तों, ये दवा Tablet फॉर्म, syrup फॉर्म व इंजेक्टेबल फॉर्म तीनों में ही अवेलेबल रहती है। और जब ये Tablet फॉर्म में अवेलेबल होती है तो इसमें कई बार इसके पीछे MD लिखा हुआ रहता है, जैसे कि vomikind MD, ondem MD। तो यहाँ पे MD का मतलब होता है माउथ डिजॉल्विंग फॉर्म, यानी कि ये मुंह के अंदर ही जाके घुल जाती है और अपना कार्य प्रारंभ कर देती है। दोस्तों, सामान्यतः ये दवा 4 मिलीग्राम और 8 मिलीग्राम दोनों ही स्ट्रेंथ में अवेलेबल रहती है। दोस्तों, अगर हम इसके उपयोग की बात करें तो इसका पहला उपयोग है गैस्ट्रोएंटेराइटिस में उल्टी होने को रोकने पर। दोस्तों, गैस्ट्रोएंटेराइटिस के दौरान पेट व आंतों में सूजन होने लगती है और मरीज को उल्टी होने लगती है, तो उस उल्टी को रोकने के लिए Ondansetron tablet डॉक्टर द्वारा प्रेस्क्राइब की जाती है।
दोस्तों, इसका दूसरा उपयोग है surgery के पश्चात। कई बार क्या होता है, जब कभी भी किसी मरीज के अंदर surgery की जाती है तो उसको surgery के दौरान दिए जाने वाले एनेस्थीसिया की वजह से उल्टी होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ऐसी कंडीशन में भी डॉक्टर द्वारा surgery के पश्चात मरीजों को ondansetron tablet प्रेस्क्राइब की जाती है। दोस्तों, इसका उपयोग कभी-कभी motion sickness में भी किया जाता है। motion sickness का मतलब होता है कि अगर कोई व्यक्ति यात्रा करता है, बस में बैठता है या कार के अंदर बैठकर यात्रा कर रहा होता है, तो यात्रा करते समय उसको उल्टी होने की संभावना बन जाती है। तो motion sickness से बचने के लिए भी ondansetron tablet का प्रयोग किया जाता है। वैसे देखा जाए तो दोस्तों, motion sickness के लिए जो सबसे बेस्ट ड्रग ऑफ चॉइस रहती है वो स्कोपोलामीन रहती है, जिसे हम हायोसिन भी कहते हैं। दोस्तों, इसके अलावा यदि किसी मरीज को कैंसर ट्रीटमेंट चल रहा हो, यानी कि chemotherapy चल रही हो, तो उस दौरान होने वाली उल्टी को रोकने के लिए भी डॉक्टर द्वारा इस दवा का उपयोग फर्स्ट चॉइस ऑफ मेडिसिन के रूप में किया जाता है। दोस्तों, कभी-कभी इस दवा का उपयोग pregnancy के दौरान होने वाली उल्टी में भी किया जाता है, जिसे हम morning sickness भी कहते हैं। दोस्तों, pregnancy के दौरान होने वाली morning sickness में डॉक्टर द्वारा सामान्यतः डॉक्सिलामिन सक्सीनेट प्रेस्क्राइब किया जाता है। अगर फिर भी उल्टी कम ना हो तो डॉक्टर द्वारा दो या तीन दिन के लिए ondansetron tablet भी प्रेस्क्राइब की जा सकती है। दोस्तों, इसके अलावा अगर किसी भी मरीज़ को किसी भी वजह से उल्टी हो रही है या फिर उबके आ रहे हैं तो उस समय भी ondansetron tablet या फिर सिरप या ड्रॉप का उपयोग किया जा सकता है। वहाँ पर यह दवा बहुत ही फ़ायदेमंद रहती है। दोस्तों, अगर हम बात करें ondansetron tablet के साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो वो है हेडेक यानी कि सिर दर्द, कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज़, डायरिया यानी कि दस्त का लगना, फैटिग यानी कि शरीर में बेचैनी रहना व थकान होना, जो कि थोड़े समय अंतराल बाद में स्वतः ही समाप्त हो जाती है। इसके अलावा और भी कोई साइड इफ़ेक्ट नज़र आए तो तुरंत इस दवा को बंद कर अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि ondansetron tablet को कब व कैसे लेना चाहिए। दोस्तों, इस दवा को हमेशा खाना खाने से आधा घंटे पहले लिया जाता है और जब कभी भी इसे लें तो ये माउथ डिजोल्विंग फॉर्म में है तो इसे मुंह में रख लें, जिससे कि ये मुंह के अंदर ही घुल जाए और उसके बाद में पेट में चली जाए, या फिर इसे एक गिलास पानी के साथ भी निगल कर भी लिया जा सकता है। दोस्तों, अगर हम ondansetron की एडल्ट डोज के बारे में बात करें तो इसकी डोज 4 मिलीग्राम टेबलेट दिन में दो से तीन बार होती है। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि इस दवा को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। दोस्तों, अगर कोई मरीज़ पेप्टिक अल्सर से पीड़ित हो तो उस मरीज़ को कभी भी इस दवा को नहीं दिया जाता है। सामान्यतः इस दवा को उस मरीज़ को अवॉइड किया जाता है। दोस्तों, जब कभी भी कोई दवा लें तो हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही लें, स्वतः कभी भी दवा ना लें।
तो दोस्तों ये थी जानकारी ondansetron tablet के बारे में। जब भी कोई दवा लें तो अपने डॉक्टर की सलाह से ही लें। इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबाएं, जिससे नई नई जानकारी आपको सही समय पर मिल सके। दोस्तों स्क्रीन पर आ रहे माई सजेशन और वाच नेक्स्ट वाले वीडियो को भी ज़रूर देखें, इनसे भी आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो दोस्तों एक बार फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।